कक्षा दस गणित प्रश्नावली है चार पॉइंट दो। इस चार पॉइंट दो प्रश्नावली में आपको जो नए सिलेबस के अनुसार गुणनखंड विधि से निम्न द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करने हैं। तो आइए इस चार पॉइंट दो प्रश्नावली को हम जो पहला सवाल है इसको सोल्व करते हैं। इसमें आपको गुणनखंड विधि से इसके मूल ज्ञात करने हैं। तो यहाँ पर एक द्विघात समीकरण है, तो एक द्विघात समीकरण के अधिकतम कितने मूल होते हैं? दो मूल होते हैं। जिस जिस समीकरण की जितनी घात होती है उस समीकरण की अधिकतम उतने ही हल प्राप्त हो सकते हैं। तो हम इसका जो पहला सवाल लेते हैं, पहला सवाल है हमारे सामने एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस दस, इसका आपको मूल ज्ञात करना है। तो सबसे पहला सवाल आपके सामने है एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स और माइनस दस बराबर जीरो। गुणनखंड विधि से हल करने के लिए आपको इसमें ए बी सी का मान निकालना पड़ेगा, तो इसकी इसका मानक समीकरण से तुलना करेंगे। वो क्या होता है, A x square plus B x और प्लस में आएगा आपके सी बराबर जीरो। यहाँ पर ए बराबर कितना है, ए बराबर इसकी तुलना करेंगे तो एक आएगा यहाँ पे, और बी बराबर कितना है, माइनस का तीन आ जाएगा ये, और सी बराबर आ जाएगा आपके माइनस के दस। अब हम क्या करेंगे, गुणनखंड करने के लिए इस ए को सी से गुणा करते हैं, तो ए इंटू सी करते हैं, इनकी एक इंटू माइनस का दस है, जो कितना आएगा आपके माइनस दस से आएगा। अब माइनस दस के टुकड़े करने, गुणनखंड करने, जिनको जोड़ने या घटाने पर बी का मान आ जाए, माइनस का तीन आ जाए। तो दस कैसे क्या टुकड़े लें कि जोड़ें या घटाएं तो माइनस का तीन आ जाए। तो हम क्या करेंगे, इसमें दस के टुकड़े क्या क्या हो सकता है, एक इंटू एक इंटू दस हो सकता है या फिर दो इंटू पाँच हो सकता है। तो हमें जोड़ने या घटाने पर कितना चाहिए, माइनस का तीन चाहिए, और गुणा करने पर दस चाहिए। तो ये जो दो और पाँच वाला है ये ले लेंगे, इनको घटाने पर कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। ठीक है, दो और पाँच को लेंगे तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर वो तो वैसे वैसे ही रहेगा, यहाँ पर माइनस के तीन चाहिए तो हम क्या करेंगे, दो में से पाँच को घटा लेंगे, तो दो तो प्लस के आ जाएंगे और पाँच माइनस के आ जाएंगे। तो ये आएगा आपके x square plus x square plus दो एक्स माइनस के पाँच एक्स और माइनस के दस और बराबर में चलेगा ज़ीरो। अब हमने यहाँ पे टुकड़े कर लिए, अब इसमें कॉमन निकालेंगे। यहाँ पर x है और यहाँ पे भी x, तो इनमें से x कॉमन आ जाएगा, तो x कॉमन निकालेंगे, यहाँ बचेगा हमारा x प्लस दो। सेम ऐसे ही आगे भी कोष्टक में x प्लस दो ही कॉमन बचना चाहिए। ऐसी क्या संख्या कॉमन निकाले इसमें से, तो हम निकालेंगे माइनस के पाँच, तो यहाँ आ जाएगा आपके प्लस का x और माइनस माइनस प्लस माइनस पाँच का भाग माइनस दस में दो बार जाएगा और बराबर में जीरो। तो यहाँ पर जो x प्लस दो और x प्लस दो दो बार आया, इसको हम एक बार लिखेंगे x प्लस दो, और जो ये दो बाहर है कॉमन x और माइनस के पाँच, इसको कोष्टक में बंद करेंगे x माइनस पाँच और बराबर में ज़ीरो। अब दो संख्या का गुणा जीरो है, यानी कि दोनों में से कोई एक संख्या आपके ज़ीरो के बराबर होनी चाहिए। या तो x प्लस दो बराबर जीरो होगा या फिर x minus पाँच बराबर ज़ीरो होगा। तो x का मान ज्ञात करने के लिए प्लस के दो को ऐसे हटाएंगे, इधर आएगा तो माइनस का दो बनेगा। इसी प्रकार से x बराबर माइनस के पाँच को इधर लाएंगे तो प्लस का पाँच आएगा। तो x के हमारे पास में दो मान आए, x बराबर माइनस का दो और एक दूसरा है प्लस के पाँच, ये हमारे आंसर होंगे। तो आपको इस प्रकार से इस सवाल को सॉल्व करना है। इसका दूसरा सवाल देखते हैं, दो x square plus x minus छः, इसका सवाल नंबर दो। तो दूसरे सवाल को भी हम हल करेंगे इसमें दो एक्स स्क्वायर। तो दूसरा सवाल है हमारा यहाँ पे दो x square plus x minus छः, इसमें भी तुलना करेंगे a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो। तो ए का मान कितना आएगा, ए बराबर तो है दो और बी बराबर कुछ नहीं तो एक है और सी बराबर कितना हो जाएगा, माइनस का छः हो जाएगा। अब हम करेंगे ए को सी से गुणा, ठीक है। ए को सी से गुणा करने का मतलब दो को गुणा करना है माइनस के छः से, जो कितना होगा माइनस का बारह। अब माइनस के बारह के टुकड़े करने जिनको जोड़ने या घटाने पर एक आ जाए, तो बारह के टुकड़े क्या क्या हो सकते हैं, एक और एक इंटू बारह, दो इंटू छः और तीन इंटू चार। तो जोड़ने या घटाने पर एक इस तीन और चार से आएगा तो हम इसको ले लेंगे। तो हमारा प्लस का चाहिए तो हम क्या करेंगे, चार में से तीन को घटा लेंगे, तो ये प्लस के चार और माइनस के तीन ले लेंगे। प्लस के तो चार और माइनस का तीन गुणा करने पर माइनस के बारह और घटाने पे चार में से तीन घटाएंगे तो कितना बच जाएगा हमारा, एक बचेगा। तो यहाँ पर हम इसको लिखेंगे, ये दो एक्स स्क्वायर है तो उसको वैसे वैसे लिखेंगे, दो एक्स स्क्वायर प्लस इस एक्स की जगह लिखेंगे चार एक्स माइनस तीन एक्स और माइनस का छः वैसे वैसे बराबर में ज़ीरो। क्या कॉमन आएगा इसमें से, तो इसमें से कॉमन निकालेंगे हम दो एक्स, तो यहाँ बचेगा हमारा एक्स प्लस यहाँ बचेगा दो। सेम यहाँ पे क्या कॉमन निकलेगा, एक्स प्लस दो बचाने के लिए यहाँ हम माइनस के तीन कॉमन लेंगे, तो माइनस का तीन कॉमन आएगा, यहाँ बचेगा एक्स प्लस दो बराबर में ज़ीरो। तो एक्स प्लस दो एक कोष्टक में लिखेंगे और दूसरे कोष्टक में लिखेंगे दो एक्स माइनस तीन और बराबर में ज़ीरो। तो एक बार तो एक्स प्लस दो बराबर ज़ीरो होगा और दूसरी बार हम दो एक्स माइनस तीन बराबर ज़ीरो करेंगे। तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स बराबर माइनस के दो, इधर आएगा दो एक्स बराबर तीन, तो एक्स बराबर तीन बटा दो। तो एक्स के दो मान आएंगे, माइनस के दो और तीन बटा दो, ये हमारे इसमें आंसर होंगे। अगला सवाल देखते हैं। तो ये था पहला और दूसरा सवाल। अब हम करेंगे इसका तीसरा सवाल। तीसरे सवाल में क्या है, अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस पाँच अंडर रूट दो, इसको आपको मूल ज्ञात करना है।
तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसकी तुलना करेंगे ए बी सी के साथ में। तो ये हो जाएगा आपका A x square plus B x plus C बराबर ज़ीरो। यहाँ पर ए बराबर कितना है, अंडर रूट दो है, और बी बराबर कितना हो जाएगा, तो सात हो जाएगा, बी बराबर सात और सी बराबर कितना है, पाँच अंडर रूट दो हो जाएगा। ए को गुणा करेंगे सी से तो ये हो जाएगा अंडर रूट दो इंटू पाँच अंडर रूट दो। तो अंडर रूट दो को अंडर रूट दो से गुणा करेंगे जो कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। अंडर रूट दो को अंडर रूट दो से गुणा करेंगे दो होगा, और पाँच को दो से गुणा करेंगे जो कि दस हो जाएगा। तो अब आपको दस के टुकड़े करने हैं जिनको जोड़ने घटाने पे सात आ जाए, तो वो हो जाएगा दो और पाँच। तो इसकी जगह लिख लेंगे दो और पाँच। यहाँ पर जो अंडर रूट दो इंटू अंडर रूट दो है, इसका मान कितना होगा, दो होगा। और या जो आपके कोई संख्या दे रखी है और कोई, जैसे पाँच दे रखा है तो उसको हम अंडर रूट पाँच इंटू अंडर रूट पाँच भी लिख सकते हैं, क्योंकि इसका मान पाँच के बराबर आता है। यहाँ लिखेंगे अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर प्लस इस सात एक्स को लिखेंगे दो एक्स और पाँच एक्स, तो दो एक्स प्लस ये हो जाएगा आपके दो एक्स प्लस पाँच एक्स और प्लस में आएगा पाँच अंडर रूट दो आ जाएगा। तो यहाँ से हम कॉमन निकालेंगे, ठीक है, और यहाँ से भी कॉमन निकालेंगे। तो यहाँ पर ये जो दो हैं इसको हम अंडर रूट दो में बदलेंगे, तो दो को क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट दो इंटू अंडर रूट दो लिखेंगे। तो यहाँ पर आ जाएगा आपकी अंडर रूट दो का एक्स स्क्वायर प्लस ये दो को लिखेंगे अंडर रूट दो इंटू अंडर रूट दो इंटू एक्स प्लस यहाँ से हम पाँच कॉमन निकाल लेंगे तो पाँच एक्स प्लस पाँच अंडर रूट दो वैसे वैसे ही रख लेंगे, बराबर में जीरो चलता रहेगा। यहाँ से जो कॉमन निकलेगा वो अंडर रूट दो एक्स निकलेगा, तो यहाँ से अंडर रूट दो एक्स कॉमन निकाल लेंगे, यहाँ बचेगा एक्स प्लस यहाँ बचेगा आपका अंडर रूट दो बचेगा। सेम इसी प्रकार से यहाँ पर जब हम कॉमन निकालेंगे तो यहाँ पे पाँच कॉमन निकाल लेंगे और यहाँ बचेगा एक्स प्लस अंडर रूट दो बराबर में ज़ीरो। यहाँ पर जो एक्स प्लस अंडर रूट दो है इसको एक बार लिखेंगे एक्स प्लस अंडर रूट दो, और जो अंदर जो कॉमन निकालने के बाद संख्या बच रही है अंडर रूट दो एक्स प्लस पाँच, इसको बराबर लिखेंगे ज़ीरो के। तो एक बार तो एक्स प्लस अंडर रूट दो ज़ीरो हो जा हो जाएगा और दूसरी बार अंडर रूट दो एक्स प्लस पाँच ये ज़ीरो के बराबर होगा। तो ये लिखेंगे हम एक्स प्लस अंडर रूट दो बराबर ज़ीरो और दूसरा हो जाएगा अंडर रूट दो एक्स प्लस पाँच बराबर ज़ीरो। यहाँ पर x का मान जो ज्ञात करेंगे तो ये दो पक्षांतरण होंगे अंडर रूट के, तो माइनस के अंडर रूट दो हो जाएगा। दूसरा ये अंडर रूट दो एक्स बराबर क्या बचेगा, माइनस के पाँच बचेगा, तो x बराबर आ जाएगा माइनस के पाँच बटे अंडर रूट दो। तो ये x के दो इस प्रकार से मान आपको निकाल लेने हैं। इसका जो सवाल नंबर चार है वो भी हम सोल्व कर लेते हैं। चौथा सवाल है, चौथे सवाल में आपको दो x square minus x plus एक बटा आठ है, उसको भी हम सोल्व कर लेते हैं। सवाल नंबर चार। चौथा सवाल है दो एक्स स्क्वायर, दो x square plus x minus एक बटा आठ, ये अपना सवाल नंबर चार। तो इसमें हम क्या करेंगे कि पहले तो इसको सही रूप में बदल देते हैं, इस एक बटा आठ को यहाँ से हटा देते हैं। तो इस आठ का दोनों तरफ हम गुणा करके इसको यहाँ से हटा देते हैं। तो ये हो जाएगा आठ दूनी सोलह एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस एक बराबर ज़ीरो। अब ये हमारा व्यवस्थित रूप में समीकरण बन गई। यहाँ पर हमने आठ का दोनों तरफ भाग दे दिया तो ये हमारा समीकरण आया। अब इसकी तुलना करेंगे ए एक्स स्क्वायर के साथ में, तो ए बराबर कितना है सोलह और बी बराबर कितना है माइनस का आठ और सी बराबर है एक। यहाँ पर हम आठ को एक से इसको ए को सी से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा सोलह इंटू एक बराबर सोलह। अब सोलह का टुकड़ा करना है जिनको जोड़ने या घटाने पे आठ आ जाए, तो वो हो जाएगा आपका चार इंटू चार, चार चौक सोलह और चार प्लस चार आठ हो जाएगा। दोनों माइनस माइनस ले लेंगे तो जुड़ेगा तो माइनस का आठ और गुणा होगा तो प्लस के सोलह। तो यहाँ आ जाएगा आपके सोलह एक्स स्क्वायर माइनस के चार एक्स और माइनस के चार एक्स और प्लस का एक बराबर में ज़ीरो। यहाँ से हम चार एक्स कॉमन निकालेंगे तो यहाँ बचेगा आपका चार एक्स कॉमन निकालेंगे यहाँ से, तो यहाँ बचेगा आपका चार एक्स और माइनस में एक। यहाँ से माइनस एक कॉमन आएगा तो यहाँ बचेगा आपका चार एक्स और माइनस में एक बराबर में ज़ीरो। तो ये चार एक्स माइनस एक तो आपके कोष्टक वाला है अंदर, और दूसरा जो हमारा चार एक्स माइनस एक वो कोष्टक के बाहर वाला, इन दोनों को ज़ीरो के बराबर लिखेंगे। तो चार एक्स माइनस एक बराबर ज़ीरो, दूसरा भी चार एक्स माइनस एक बराबर ज़ीरो। तो चार एक्स बराबर प्लस का एक, तो एक्स का मान ज्ञात करने के लिए एक के बटे में चार आ जाएगा, तो एक बटा चार इसका आंसर आएगा। सेम इसी प्रकार से चार एक्स बराबर प्लस का एक, माइनस वाला इधर आएगा तो प्लस में, तो एक्स बराबर यह आ जाएगा आपका एक बटा चार। तो एक्स के दो मान प्राप्त हुए, एक बटा चार और एक बटा चार। इस प्रकार से इसका जो चौथा सवाल इसको सॉल्व करना है। इसका एक सवाल और है पांचवा, उसको भी हम सॉल्व कर लेते हैं। पांचवा सवाल है सौ अंडर रूट सौ एक्स स्क्वायर माइनस बीस एक्स प्लस एक, सौ एक्स स्क्वायर, ये अपना पांचवा सवाल है, सौ एक्स स्क्वायर माइनस बीस एक्स प्लस एक बराबर जीरो, ये अपना सवाल नंबर पाँच है। तो इस पांचवें सवाल को भी हम इसमें सोल्व कर लेते हैं। तो पांचवें सवाल में ए बी सी की तुलना करेंगे तो ए बराबर कितना होगा, सौ होगा, बी बराबर माइनस का बीस और सी बराबर एक। ए को गुणा करेंगे सी से, ए इंटू सी करेंगे तो सौ को एक से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा, सौ इंटू एक बराबर सौ। अब आपको इसमें जोड़ने या घटाने पे कितने आ जाएं, सौ आ जाएं। ऐसी संख्या लेनी, गुणा करने पे सौ आ जाएं और जोड़ने घटाने पे बीस आ जाएं।
तो संख्या हम लेंगे इसमें दस और दस, दस और दस, दस और दस बीस हो जाएगी, गुणा करने पे सौ आ जाएगा। तो इस बीस की जगह पे दस और दस ले लेंगे। तो लिखेंगे इसको सौ एक्स स्क्वायर माइनस का दस एक्स माइनस का दस एक्स और प्लस का एक बराबर में ज़ीरो। इसमें से दस एक्स कॉमन निकालेंगे तो यहाँ बचेगा हमारा दस एक्स माइनस एक और यहाँ से माइनस का एक कॉमन आएगा तो यहाँ बचेगा आपका दस एक्स माइनस एक बराबर ज़ीरो। तो दस एक्स माइनस एक ये बाहर कॉमन है, इसको एक कोष्टक में बंद करेंगे, दस एक्स माइनस एक और दूसरा भी आपका दस एक्स माइनस एक ही है बराबर में ज़ीरो। तो ये हो जाएगा आपके दस एक्स माइनस एक बराबर ज़ीरो और दूसरा भी आपके दस एक्स माइनस एक बराबर ज़ीरो। दस एक्स बराबर ये माइनस का इधर आएगा तो प्लस का एक बनेगा, तो दस एक्स बराबर प्लस का एक, इधर भी आपके दस एक्स बराबर एक। एक्स का मान ज्ञात करने के लिए आपको इस एक में दस का भाग देना है, तो एक्स बराबर हो जाएगा एक बट्टा दस। इस प्रकार से आपको जो जो चार पॉइंट दो प्रश्नावली है उसका पहला सवाल पूरा सोल्व कर लेना है। आपको और भी मैथ्स में कोई समस्या हो तो इस नंबर पे आप मुझे मैसेज कर देना फोटो खींच के, और पीडीएफ ऐप से मिल जाएगी, आप ऐप को डाउनलोड कर लेना। ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और भी सवाल देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।